खबर यूपी के रामपुर से है, जहां पर गंज कोतवाली क्षेत्र में पुलिस लाइन के पास गोली मारकर अवैध संबंध में प्रॉपर्टी डीलर की हत्या कर दी गई। मृतक के भाई ने एक नामजद और दो अज्ञात के खिलाफ रिपोर्ट ली है। घटना मंगलवार की बताई जा रही है। शहर के मोहल्ला शाहबाद गेट ईदगाह निवासी ताबिश खान प्रॉपर्टी डीलर का कार्य करता है, तो वहीं बाइक से कहीं जा रहा था। पुलिस लाइन और नई तहसील के पास ओवरब्रिज के नीचे कुछ लोगों ने उसे घेर लिया और गोली मार दी। गोली ताबिश के सिर में जा लगी, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। वहीं हत्या के मामले में मृतक के भाई ने रिपोर्ट कराई, जिसमें कहा गया कि ताबिश का अजीतपुर नई बस्ती में आजाद खान के घर आना जाना था। आजाद को शक हो गया कि ताबिश के उसकी पत्नी के साथ अवैध संबंध है, इसलिए रंजिश अपने मन में इसको मानने लगा और उसके दो अन्य साथियों को साथ लेकर ताबिश की उसने हत्या कर दी। पुलिस फिलहाल घटना की जांच कर रही है। आरोपी के घर पर दबिश भी दी है, लेकिन अभी तक वो पुलिस के हाथ नहीं आ पाया।